चैनल को सब्सक्राइब करें और पेल आइकन दबाएं लेटेस्ट टेकनलोजी अपडेट के लिए नमस्कार दोस्तों हमारे एसस टेकनलोज चैनल में आपका स्वागत है दोस्तों हम जब भी अपने मुबाईल से कोई वीडियो सूट करते हैं एसटी क्वाल्टी में चार या पांच मिनट का तो उस सूट किये हुए वीडियो का साइज लगभख पांच मिनट करते हैं तो देखते हैं उसका साइज 50 MB, 60 MB या जारे जारा RC MB तत होता है और वह भी फुल एजटी क्वाल्टी में होता है तो आप सोचते होंगे कि यह कैसे होता है कि हम जो सूट कर रहे हैं वह 500 MB, 600 MB या वन जीवी ते खोड़ आता है लेकिन उतने ही मिनट का वीडियो यूट्यूब का के वर 50, 60 MB, RC MB का होता है ऐसे कसे होता है तो नोगों को बता दूँ यह उसका साइज ऐसे कर देथा है वेसे तो प्लै स्ट्ट in the पे पार आप लोगों को बहुत सारे वीडियो कंप्रेंसर मिल जाएंगे लेकिन वह सही Karl के सही काम करते हैं अगर वीडियो का साइज कम कर देते हैं तो वीडियो का क्वाल्टी खराब कर देते हैं लेकिन मैं जिस वीडियो कंप्रेसर के बारे में बताने जा रहा हूं वह अप्लिकेशन पेस्ट है और यह मैं एक अप्लिकेशन को केवल ट्राइ करके नहीं बता रहा हूं मैंने लगभ वीडियो कम्प्रेसर का नाम है विट कंपेक्ट जो आपके वीडियो के साइज को कंपेस करके लगभक 95% तब कम भी कर देगा और वीडियो के क्वाल्टी में कोई फरक नहीं पड़ेगा तो उस अप्लिकेशन के बारे में जानने के लिए पले हमें उस अप्लिकेशन को डाउनलोड करना पड़ेगा इसके लिए सबसे पहले जलते हैं अपने प्लेइश्टोर पे और अपना प्लेइश्टोर ओपन करते हैं अब प्लेइश्टोर को ओपन करने के बाद एड्रेस बार में हम लिखेंगे विट कंपैक्ट करेंगे जैसे हम सामने पहले ही नमबर पर देखिए यहां पर पहले ही नमबर पर आ गया यह अप्लिकेशन इसको हम ओपन करेंगे देखिए इसको फाइब 5,000,000 लोगों ने डाउनलोड किया है और इसकी 4.4 की इसकी रेटिंग है जो बहुत अच्छी मान जाती है और यहां पर देखिए मेरे में अपडेट लिख रहा है क्योंकि इस अप्लिकेशन को मैंने पहले डाउनलोड कर लिया है आप में यहां पर इंस्टॉल लिखेगा इस इसको उपन करता हूं इस इसका इंटरफ्येस कुछ देखेगा कि देखे दोस्ता पहले नमर पर है ट्रीम एंड कंप्रिस दूसरी नमर पर है बेज कंप्रिशन तीसरे नमर पर है कर मद्टूएंप फॉर तीसरी नमर का अप्शन का मतलब यह है कि आप किसी भी वीडियो को यहां पर दूसरे नमबर पर लिखा हुआ है इसका मतलब हुआ कि किसी आप खोल्डर में तीन या चार-पांच-छे वीडियो जो भी आप रखे हैं उन सब वीडियो को आप एक ही बार में कंप्रेश कर सकते हैं तो चलिए दोस्तों पहले आक्सम पर चलते हैं यहां पर हम एक छोटा सा फाइल ले लेंगे कि बढ़ दिखाने के लिए देखिये यहां पर फाइल है 11.2 MB की है और 9 सेकंड की है इसको हम लेते हैं इसको कंप्रेश करके दिखाते हैं इस पर हम टिक कर देंगे टिक करने के बाद देखिये एक नए बिंडू कुलेगा इसमें पाए साइड में सबसे नीचे देखिये यहां पर लिखा हुआ है इसके टिक करेंगे देखिए वीडियो का यहां फार्मेट दिया हुआ है कुछ इसमें 480P का बेश्ट दिखाया गया है इसी को हम प्रोक्राइब देते हैं आप चाहिए तो 646 जी रख सकते हैं लेकिन यहां 480 बेश्ट दिखा रहा हम इसी को रखेंगे अब ताहिने नीचे आके हम क्या देखते हैं कि यह जो है वीडियो के साइज को 93% तक यह सबसे उपर दाहिने साइड में हम देखते हैं यहां पर एक सीज़ करना हुआ है इस पर हम टिक करेंगे देखिए हमारे सामने एक नया विंडोग फूलेगा यहां पर कुछ आपसर है हम यहां से चाहिए हम सेहर कर सकते हैं यूट्टूब पे और इस्टाग्राम पे की द那 अव्चा की सेपर करेंगे देख्यों यहां को यां हो ईंजेशेह देले कि यहां हमारे वीडियो को मिया करेंगा आप इसटार कर देगका देखिए दूह यह अप्लिकेशन है तो बहुत अच्छा यह आपके वीडियो की साइज को कम्प्रेश करके बहुत छोटा कर देगा उसका क्वाल्टी भी खराब नहीं होगा लेकिन थोड़ा थहर से काम आप लोगों को लेना पड़ेगा क्योंकि इसमें टाइम लगता है कम्प्रेश होने के आप लोगों को बता दू कि वीडियो कम्प्रेश होने का जो समय इसमें लगेगा विडियो के साइज ले निवर कर दा है जाते बड़ा साइज तो ज्यादे टाइम लगएगा चोटा साइज होगा वीडियो का तो कम टाइम लगएगा देखते हैं देहिए हमारे वीडियो दोस्तों हमारा जो ओरिजिनल वीडियो का साइज था यहां पे दियार हुआ है 11.2 MB का साइज लेकिन अभी जो इसका साइज हो गया है के वर 912 के भी रह गया है यहां पे देख सकते हैं is video compressor में 10.31 MB तक इस video को compression कर दिया है जिससेрем से मिनटर कर दिया है जो चलिए हम दोनों video को पॉरिझमेर video को प ŚlEMेक और क्प्रेश की वीडियो को बॉकूस के बादी करेंगे और देखेंगे कि इनके qualitative में कोई आ तरा आ आ चाया है इसका size तो बहुत कम हो गया वीडियो का लेकिन quality कर लेते हैं एक बाद चलिए आप file को पॉले open करते हैं original video लेखने के लिए original video लेखने के लिए original video लेखने के लिए original video का quality इसके बाद हम चलते हैं जो video हमारा compressed हो गया है उस video के तरफ चलते हैं यहां पे देखिए width compact folder में आकर हमारा save हुआ है इसको हम open करते हैं और देखिए यह है हमारा video compressed हुआ हुआ इसको हम open करके इसका भी quality check कर लेते हैं देखिए दोस्तों यह कमाल हो गया है video का size 93 points तक कम भी हो गया है और video के quality में बिलकुल कोई अंतर नहीं आया है पसंद आया हो तो लाइक करें हमारे चैनल से पहली वह रहा है तो सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ यह करना ना भूलें थैंको दोस्तों